नमस्कार, low cost advance fish farming channel में आपका स्वागत है। मैं विकास एक एक्स फौजी हूँ। पिछले कुछ दिनों से fish farming के fish farming के लिए आ, कुछ मछली के स्पेशल डिटेल में शेयर कर रहा हूँ, जो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। वो आप लोगों को काफ़ी हेल्प करेगा। आ, जो अभी सीड स्टॉकिंग करेंगे या नया तरीके से आप pond का को प्रिपरेशन करेंगे, उसके बाद सीड स्टॉकिंग करेंगे, तो आप अपने हिसाब में अपना एरिया में जो भी फिश का डिमांड है उस हिसाब से आप कल्चर कर सकते हो, अपना fish farming को अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। आज मैं सेम और एक फ़िश के बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ, वो है Japani puti. Japani puti मेनली ये बाहर का ब्रीड है, india में आया था काफ़ी दिन पहले। इसको अभी इंडियन कल्चर में फर्स्ट क्लास से ग्रो होता है और इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं तालाब के अंदर। अच्छा ग्रोथेबल फिश भी है। इसका साइज लगभग एक किलो तक हो जाता है एक साल में, आसानी से हो जाता है। ये मेनली आपको जो रोहू वाला इलाका है, मतलब बीज वाला या ऊपर में, ऊपर से थोड़ा से नीचे या बीज वाला इलाका में इसका मेनली रहता है। इसका मेन भोजन है प्लैंकटन। प्लैंकटन बोले तो ये जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंकटन, इवन नरम टाइप का घास, एजोला या कोई भी कुछ टाइप का जो गुट्टी पाना वगैरह जो तालाब के अंदर ऊपर देखना खूब छोटे छोटे आकार का मतलब उद्भिद मतलब जो भी प्लांट उगता है उस वो भी ये आराम से खाता है। दूसरी बात, इस मछली को पाल, ये बहुत ही अच्छा खादक है। मतलब ये दूसरे मछली को खाना मिले ना मिले, ये खुद का खाना बिल्कुल ये जुगाड़ कर लेता है। मतलब ये इस फिश का एक फ़ायदा भी तो एक लॉस भी है। ये फिश अगर तालाब के अंदर ज़्यादा मात्रा में है, अगर तालाब के अंदर आपको पर्याप्त मात्रा में प्लैंकटन या भोजन नहीं है तो दूसरे मछली को बढ़ने ही नहीं देगा, खुद ग्रो कर लेगा, लेकिन दूसरे मछली को बढ़ने ही नहीं देगा। तो इसीलिए आप लोग, मैं वेराइटीज टाइप का मछली के ऊपर डिस्कशन इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उसका बेसिक इन्फॉर्मेशन रहेगा तो आप अपना स्टॉकिंग डेंसिटी में कौन सा मछली को कितनी डालेंगे ये आप बिल्कुल ही क्लियर कर पाएंगे, जिससे क्या होगा आपको बाकी जो फार्मिंग का कल्चर का जो नेक्स्ट डेज है तब आपको प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, आपको मैक्सिमम आउटपुट आप ले सकते हो। क्योंकि मैक्सिमम आउटपुट हमें लेना चाहिए, क्योंकि अभी फिश पास में काफ़ी एडवांस हो चुका है। तो एडवांस हुआ मतलब एडवांस के मतलब क्या, हमें जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त हो रहा है। पहले ज़माने में इतना नहीं होता था, पहले दुनिया में नॉर्मली ऐसे फीस छोड़ देते थे, गोबर वगैरह डाल देते थे, जो मछली बढ़ गया बढ़ गया। लेकिन आज ये एक व्यवसाय है, अच्छा बिजनेस है, इसको आप प्रॉपर ढंग से अगर अच्छा जानकारी लेके कर पाएंगे तो मेरा जितना मानना है, बाकी जितना भी फार्मिंग हो गया, दूसरा बिजनेस हो गया, उनमें जितना रिस्क है, इनमें तो रिस्क ना के बराबर है। इसका प्रॉफिट मार्जिन बाकी के फार्मिंग बोलिए बाकी का व्यवसाय से बहुत ही बढ़िया है। तो इसलिए fish farming का आप आ, अपना मतलब फार्म को आप अपना एक बिजनेस समझ के अगर ग्रो करेंगे ना तो आप अच्छा प्रॉफिट ले लेंगे। चलिए Japani puti के बात कर रहा हूँ। Japani puti मेनली हमारा देखना पहले पुटी टाइप का एक छोटा मछली भी हमारा अनवांटेड फिश में काउंट होता है, लेकिन वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता। लेकिन Japani puti देखने में भी सेम टाइप का है, आ, लेकिन वो साइज में बड़ा होता है और वो खाने में भी अच्छा टेस्टी है और बहुत ही बढ़िया खादक होने के कारण क्या होता है, आप तालाब के अंदर जैसे हम लोग घास फूस डालते हैं अगर ग्रास कार्प है तो ये घास फूस भी खाता है। उसके बाद हम जो भोजन देंगे वो भी ये बहुत आराम से लेता है, क्योंकि कुछ कुछ मछली है जो बाहर का फीड देते लेते नहीं है, लेकिन ये बहुत ही फास्ट फिश है। फास्ट फिश होने के कारण दूसरे के तुलना में पहले जैसे तेलेपिया हो गया, तेलेपिया पहले खाने के ऊपर टूट पड़ता है, तो ये भी बिल्कुल ही खाने के ऊपर टूट पड़ने वाला मछली है। मतलब मतलब और दूसरी बात ये खुद जो इसका मास कन्वर्सेशन रेशियो है ना, वो बायोमास कन्वर्ट करने के, इसका बायोमास कन्वर्ट करने का रेशियो भी अच्छा है। मतलब हम अगर फीड भी कम भी दूसरे तरीके से दे रहे हैं तो अगर तालाब के अंदर प्लैंकटन, जू प्लैंकटन और फाइटोप्लैंकटन अगर अधिक मात्रा में तैयार करके रख पा रहे हैं तो हमें देखने की जरूरत नहीं इस मछली के ग्रो के ऊपर। ये मछली बहुत ही फास्ट ग्रो करता है। इवन ये मछली का और एक खासियत है, अगर घास वगैरह हम डालते हैं तो ये अति खादक होने के कारण बहुत ज़्यादा खाना खाने के बाद पेट में इसको पूरे पचा भी नहीं पाता, तो ये लैट्रिन करता है। ये लैट्रिन पानी में घुल जाता है, घुलने के बाद ये बिल्कुल जो घास है ना बिल्कुल बारीक हो जाता है। जो बारीक होने के बाद वो तालाब पानी के अंदर सतह में तैरेगा तो दूसरे मछली का भी ये भोजन है। तो इसको हम लोग जैसे मैं ग्रास कार्प को बोलता हूँ, ये एक फीड करने वाला मशीन है, तो सेम Japani puti भी एक छोटा मशीन है। ये भी अगर तालाब में आप रखेंगे तो आप देख पाएंगे तालाब के अंदर प्लांकटन का कमी इतना आसानी से नहीं हो पाता है, क्योंकि लेकिन हाँ ये है आपको भोजन देना पड़ेगा तभी ये क्रिएट करेगा। आपका भोजन है ही नहीं तो जल्दी से जल्दी प्लांकटन को भी ख़त्म करेगा। मैंने मैं बोलने का मतलब है, मैं इसका इसके जो खूबियाँ है मैं इसलिए बता रहा हूँ, तो आप इसको आराम से इस्तेमाल कर पाओ। क्योंकि ये जो भी हम लोग अगर आ, मक्के वगैरह भी, मक्के का जो पेड़ है नॉर्मल जो नरम अवस्था में रहता है, अगर देते ये बुरी तरीके से खाता है। खाने के बाद क्या करेगा, लेट्रिन फॉर्म पे आउट हो जाएगा। जो दूसरे के लैट्रिन तालाब के नीचे वाला सतह में जाके बुरी गैस वगैरह तैयार करता है, इसमें ये चीज़ है नहीं।
ये जो इतनी बारीकी से लैट्रिन मतलब इसके जो दाना को बारीकी से बना देता है, ये अगर तालाब के अंदर जू प्लांकटन है, ये भी इसका भोजन करता है। तो जू प्लांकटन भी बड़ा होता है और जू प्लांकटन बड़ा होना मतलब हमारे लिए अच्छे ही है, क्योंकि दूसरे मछली के भी खाएगा। अल्टीमेटली कैसे भी हो, तालाब के अंदर न्यूट्रिशन इंक्रीज होता है और ऑर्गेनिक मैटर के इंक्रीज बहुत बेखूबी से करता है। आप तालाब के अंदर अगर इसको आप ज़्यादा देते हो तो आपको रोहू वगैरह कम करना पड़ेगा। आप तालाब के अंदर मैक्सिमम पाँच डेसिमल आठ पीस, दस पीस ही दे सकते हो। पहले जापानी पुठी का ब्रीडिंग नहीं होता था, लेकिन आजकल देखा जाता है, ये नॉर्मली अगर तालाब के अंदर थोड़ा सा बड़ा तालाब है, अगर कुछ एक्वाटिक जो ऊपर तैरता है, वैसा अगर तालाब में रह रहा है तो कभी कभी ये ब्रीड भी कर लेता है। तो एक बार डालने के बाद मेरे तो तालाब में ब्रीड कर दिया और काफ़ी अच्छे ढंग से मतलब उसने बहुत ज़्यादा मेरे फ्री ऑफ कॉस्ट उसका मतलब बच्चा मिल गया है। मैं तो उसको बड़े आराम से उसको ग्रो कर रहा हूँ। हो सकता है आप लोगों को भी फ़ायदा मिले, लेकिन आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, इनको अति मात्रा में भी नहीं करना। इसमें जो भी अति हो जाता है इनके, तो इनके लिए मैं चीतल छोड़ के रखा हूँ। चीतल ऐसा फीस है, मैं पहले ही बताया था, पुलिस फीस है, ये क्या बाकी मछली को एक कंट्रोल कर देता है। मतलब ये जितना लिमिटेड उतना ही बढ़ेगा, उससे ज़्यादा होगा नहीं, चीतल इसको ख़त्म कर देगा। तो मेरे को चीतल का भी ग्रोथ मिलता है, इन मछली को जो बड़ा हो जाएगा हो जाएगा, इससे भी मेरे को अच्छा प्रॉफिट मिल पाएगा। तो आप लोग अपना तालाब में इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इसको फीड नॉर्मली आप ट्वेंटी फोर परसेंट फीड जो हम लोग देते हैं इसको कार्प मछली को, ये इसके लिए एनफ है। और इसको आप आराम से, एक्चुअली इसका इतने बड़े करने की भी जरूरत नहीं है। बाज़ार में ये तो 200-300 से बिक्री होना शुरू हो हो जाता है। मतलब बाकी फीस जैसे रोहू हो गया, कतला हो गया, इसको छोटे में बेच नहीं सकता, लेकिन जापानी पुटी का ऐसा नहीं है। जापानी पुटी छोटा मतलब 300 ग्राम से ये इसका 200-300 ग्राम से अच्छा मार्केट है। तो आप लोग इसको अपने फार्म पे ऐड कर सकते हो। ऐड करने के बाद आप आ, अपने तालाब के अंदर एक छोटा सा मशीन बोल सकते हो, feed machine, as a feed machine भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। या आपके पास अगर तालाब के चारों साइड में ऑर्गेनिक मतलब घास वगैरह या आप लोग एजोला वगैरह है, या आपका जो भी मतलब क्या बोलते हैं, जो भी एक्वेटिक आपको तालाब के अंदर छोटे छोटे एजोला टाइप का होता है, उनको अगर अवेलेबल है या ज़्यादा मात्रा में, इसको आप बायोलॉजिकल कंट्रोल में भी कर सकते हो। मतलब कभी कभी आप देखना बहुत ज़्यादा तालाब के अंदर आ, हमारा आ, जो वाटर बायोटिक है, मतलब एनिमल का मतलब सॉरी प्लांट।
जो ऊपर सतह में काफ़ी हिस्सा तक बढ़ जाता है, इनको अगर कंट्रोल करने के लिए जैसे ग्लास कप छोड़ते हैं, ग्लास कप के साथ साथ हम अगर Japani puti को भी छोड़ेंगे तो Japani puti भी इनको बहुत आराम से इसको मतलब अपने खाने के लिए यूज़ करते हैं, जिससे क्या होगा आपका तालाब के अंदर जो भी प्रॉब्लम हो रहा है वो भी तो ख़त्म होना ही होना है। दूसरी बात, आपका उसके बदले में आपको मछली मिल रहा है, मतलब उसके बायोमास मिल रहा है। बस हमें तो क्या बायोमास से मतलब है, हम कैसे भी तरीके से मैक्सिमम आउटपुट कैसे ले सकते हैं, इसको बस दिमाग में प्लानिंग करना है सर। विदाउट प्लानिंग आप fish farming को कभी अच्छा प्रॉफिटेबल नहीं कर सकते सर। कुछ बंदे मेरे को बोल रहे हैं सर एक प्रॉफिट लॉस का वीडियो बना, मैं इनको एक दिन अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। प्रॉफिट लॉस फिर भी मैं बता रहा हूँ, प्रॉफिट लॉस डिपेंड करता है सर फार्मर के खुद नॉलेज के ऊपर, या आपने कितने एक्सपीरियंस गेन किया, आपका कितना नॉलेज है, तभी आप उसको प्रॉफिट को मार्जिन को बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो। आशा करता हूँ मेरे जो मैं बता रहा हूँ शायद आप लोगों को थोड़ा बहुत भी फ़ायदा पहुँच रहा है। अगर फ़ायदा पहुँच रहा है तो सर बिल्कुल कमेंट करके बताना, थोड़ा लाइक करना सर, क्योंकि मेरे चैनल में ज़्यादा सब्सक्राइबर है नहीं, क्योंकि बहुत बंदे को पता नहीं है। मैं भी बहुत तरीके से प्रॉफिट दिखा सकता हूँ, ऐसे दिखा के ऐसे दिखा के मन मतलब वो करके कोई फ़ायदा नहीं है सर। जानकारी बहुत ज़रूरी है, जानकारी देने से आप लोग इस चीज़ को समझ पाओगे तभी आप लोग कुछ कर पाओगे, नहीं तो कोई चीज़ को देख के किसी को आप डुप्लीकेट आप कर ही नहीं पाओगे कभी भी सर। ऐसा फिश कल्चर में बता रहा हूँ, अगर आपके बगल में दो तालाब है ना, तो दो तालाब का इकोसिस्टम थोड़ा सा अलग ही होगा, एक तो होना है ही नहीं, क्योंकि उनका अलग टाइप का मछली होगा, अलग अलग टाइप का वो बायोमास क्रिएट होगा, उनके भौगोलिक अवस्थान दोनों का थोड़ा अलग अलग होगा, तो हर तरीके से हर चीज़ इफेक्ट करता है। तो आशा करता हूँ आप लोग की इन्फॉर्मेशन को बारीकी से समझने की कोशिश करना सर, और कुछ भी डाउट सा हो रहा है तो बिल्कुल कृपया कमेंट करके बताना सर। मैं कमेंट को मैं छोड़ता नहीं हूँ सर, कोशिश करता हूँ जो भी मेरे से जानकारी हो मैं उनको प्रॉपर एक्सप्लेन करके बताऊँ। नेक्स्ट वीडियो मैं अभी कुछ दिन के बाद मैं pond प्रिपरेशन के वीडियो लाऊंगा। आशा करता हूँ मेरे वीडियो अच्छा लग रहा है, अच्छा लगे तो लाइक करना सर, शेयर करना। जय हिंद, नमस्कार।